नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ ना बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। देखिए, खिचड़ी तो हम बनाते ही रहते हैं, पर आज मैंने सोचा खिचड़ी मैंने कल रात को बनाई थी और बच गई, तो सोचा इसको हम मसाले डालकर नहीं खाएंगे, आज बनाएंगे इसके muthiya। और ये muthiya की खास बात ये कि सिर्फ़ और सिर्फ इसमें एक चम्मच तेल का इस्तेमाल हुआ है। तो कुछ मज़ेदार चटपटा खाना हो तो आप ये बना सकते हैं। उसके लिए आप देख सकते हैं मैंने एक बड़ा सा बर्तन ले लिया और इसमें हम डाल देंगे ये खिचड़ी। तो ये मसाले बिना वाले सिर्फ नमक और पानी डालकर हम मूंग दाल की जो खिचड़ी बनाते हैं ना, हरी मूंग दाल की और चावल की, वो मैंने ले लिया। आप मसाले वाली भी ले सकते हैं। इसके अंदर हम डाल देंगे बारीक कटी हरी मिर्ची, थोड़े से धनिया के पत्ते और एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, स्वाद के अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी कटोरी इसके अंदर मैं डाल रही हूँ बाजरे का आटा और एक चौथाई कप बेसन मैंने डाल दिया है। अब देखिए, अगर आप मसाले वाली खिचड़ी लेते हैं ना तो आप मसाले उसके अनुसार डालिएगा। मैंने ये नॉर्मल सिंपल वाली ली है और नमक तो मैंने इसके अंदर डाला था, तो बस थोड़ा सा ही और नमक डालना है आपको। अच्छे से इन सभी को मिक्स करने के बाद ना थोड़ा-थोड़ा करके हम पानी डालेंगे और एक सॉफ्ट सा जैसे आटा गूंदते हैं ना वैसे गूंद लेना है। बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालिएगा। अगर ज़्यादा पानी डाल देंगे तो एकदम ये नरम हो जाएगा और फिर आपके muthiya का शेप अच्छा नहीं होगा। इसलिए बस थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और एक आटे की तरह सॉफ्ट आटा, नरम आटे की तरह से गूंद ले। देख सकते हैं कुछ इस तरह से होना चाहिए। अब ये muthiya को हमें स्टीम करना होता है, तो उसके लिए देखिए मैंने गैस को ऑन कर लिया, कढ़ाई रख देंगे, एक गिलास जितना पानी डाल देंगे और एक इस तरह से रिंग रख देंगे। रिंग रखने के बाद ये होल वाली प्लेट लेनी है ताकि स्टीम अच्छे से muthiya पर लगे होल से जाकर। इस पर बिल्कुल हल्का सा तेल या फिर घी लगा सकते हैं आप ताकि muthiya चिपके ना, और इसे ढककर हम गर्म होने देंगे। जब तक ये गर्म हो रहा है हम हमारे दोनों हाथों पर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे, आटे में से थोड़ा सा आटा ले लेंगे और एक लंबा सा मीडियम साइज़ का रोल बना लेंगे। पर रोल आपको कैसे बनाना है, थोड़ा सा मोटा रखना है। इसकी जो थिकनेस है ना देखिए इस तरह से होनी चाहिए, मोटा होना चाहिए। इसी तरह से हम सारे रोल बना लेंगे, इसलिए देखिए थोड़े से छोटे बनाइएगा, ज़्यादा बड़े बनाने जाएंगे तो पतले बन सकते हैं। तो बस इस तरह से मैंने सारे रोल बना लिए हैं और पानी भी अच्छे से गर्म हो गया है। तो बस ये रोल को हम प्लेट पर रखते जाएंगे और प्लेट आपको होल वाली लेनी है ताकि स्टीम अच्छे से होल से जाए, और थोड़ा सा तेल या फिर घी ज़रूर लगा दीजिएगा ताकि चिपके ना। ढककर इसे मध्यम आंच पर हम आठ से दस मिनट के लिए, यानी कि आठ से दस मिनट के लिए बाफ पर स्टीम पर रख देंगे। आठ से दस मिनट के बाद इसे चेक कर लेना है। देख सकते हैं नाइफ़ या टूथपिक की मदद से इसे चेक कर लीजिए, एकदम क्लीन निकल रहा है। तो इसे बाहर रखकर ठंडा कर लेना है। जब ये ठंडे हो जाए ना उसके बाद ही आपको इसके टुकड़े करने हैं, थोड़े से मोटे टुकड़े ही करने हैं ताकि muthiya खाने में और भी अच्छे लगे।
तो यहाँ पर अगर आप इसे गरम गरम काट लेते हैं तो उससे क्या होगा कि ये इसके जो टुकड़े वो भी अच्छे से नहीं काट पाओगे आप और आपको गर्म भी लग सकता है। इसलिए अच्छे से एकदम बाहर रख कर ठंडा कर ले, उसके बाद ही इसके मोटे मोटे टुकड़े काट ले। अब ना फिर से आपको गैस को ऑन कर लेना है और एक कढ़ाई रख देनी है। सिर्फ इसके अंदर हम डालेंगे आधी चम्मच जितना तेल। जैसे वो गर्म हो जाए एक चौथाई चम्मच राई और एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल। काफ़ी बढ़िया स्वाद आता है सफ़ेद तिल से। एक चौथाई चम्मच इसके अंदर हम डाल देंगे हींग और इसे थोड़ा सा भून लेंगे। जैसे तिल चटकना शुरू हो जाए ना तो थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दें और ये muthiya डाल दें। आप इसे नाश्ते में ले सकते हैं, रात के डिनर में ले सकते हैं। बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है और जब आप इसे खाएंगे आपको लगेगा ही नहीं कि ये खिचड़ी से बनाए हुए हैं। तो देख सकते हैं अच्छे से मिक्स करते हुए लगभग एक से दो मिनट तक ऐसे ही पकाएं ताकि सारी चीज़ें muthiya के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए और muthiya हल्के से क्रिस्पी हो जाए। अब इसके अंदर हम डाल देंगे थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे फिर से मिक्स कर लीजिए। अगर चटपटा खाना है तो आप ऊपर से नींबू का रस डाल सकते हैं या तो फिर आप इसे दही के साथ लीजिए, बहुत ही बढ़िया लगता है। तो अब सुबह के नाश्ते में पोहा उपमा से अलग आप ये बना सकते हैं और रात के डिनर में भी लीजिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। घर पे भी सभी को हेल्दी भी है, ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए thank you for watching.